सब्सक्राइब कर लिए संस्क्रिट का एक प्रैक्टिस सेट मैं इस प्रकार के प्रैक्टिस सेट प्रति दिन लेकर आता हूं और अगर आप TGT, PGT, CTAT, NET, UPTAT, HTAT, ZIT, आदी की तयारी कर रहे हैं तो ये पेपर आपके लिए बहुत ही मैत्वपूर्ण होने वाला है चलिए शुरू करते हैं जो मित्र नए हैं वो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे बैल आइकन को प्रेस कर लिजे जिसे मेरे आगामी जितने भी वीडियोस हैं वो आपको डाइरेक्ट मिलते देखेंगे दमुनस, द्वीमात्री, कविक्रतु, ये किसके विशेशन हैं मेरे आंसर बताने से पहले आप अपना आंसर टिक कर लिजे और वीडियो के अंत में ये जरूर बताए किजे कि आपके कितने प्रश्न सही हुए हैं जिससे कि मैं आपके लेवल का प्रश्न पतर तैयार कर सकूँ तो दमुनस, द्वीमात्री, कविक्रतु, किसके विशेशन हैं ओप्षन है अगनी या सवित्री मुझे उम्मीद है आपने आंसर टिक कर लिया होगा तो इसका सही उत्तर है पहला अगनी दमुनस, द्वीमात्री और कविक्रतु जो है वो अगनी के विशे की गई है दो सो सुक्तों में और ये इंदर के बाद इंदर की धाई सो सुक्तों में है तो इंदर के बाद दूसरे नमर के जो महतुपून ये देवता है रिगवेद के अगला परसंदेखेंगे तो रिगवेद इसका अगला परसंदेखें तीन दो दस रिगवेद में करम किस का है तीन दो दस अर्था तीसरे मंडल का जो दूसरा सुक्त है उसका दस्वा मंद्र दूसरे मंडल का दस्वा मंद्र रिगवेद में कौन सा है ऑप्षन है गायत्री मंद्र या सवित्री सुक्त तो मुझे उमीद है आपने आंसर टिक कर लिया होगा तो इसका जो सही उत्र है वो है गायतरी मंत्र अर्थात ये गायतरी मंत्र का क्रम है रिगवेद में ये प्रश्म दो तरीके से बन सकता है कि गायतरी मंत्र हमें किस वेद से मिलता है तो यह हमें रिगवेद से मिलता है इसका क्रम क्या है तीसरे मंडल में मिलता है गायतरी मंतर रिगवेद के तीसरे मंडल में मिलता है और यह दूसरे सुक्त का दस्वा मंतर है और यह सवित्री सुक्त में ही मिलता है जो सवित्री देवता है उनके बारे में इसकी चर्चा की अगला प्रसंद है कि सविता देवता के कितने सुक्त है सविता देवता के कितने सुक्त मिलते है ओप्षन है ग्यारा या पांच तो मुझे उम्मिद आपने इसका अंसर टिक कर लिया होगा तो इसका जो सही उत्र है वो है ग्यारा है सविता देवता के जो हैं वो ग्यारह सुक्त मिलते हैं और जो ये पांच ओप्शन दिये हुए हैं ये विश्नु सुक्त के मिलते हैं विश्नु सुक्त के तो पांच मिलते हैं और सविता देवता के ग्यारह सविता देवता के ग्यारह सुक्त मिलते हैं अब अगला प्रसंद देखेंगे रिगवेद में कितने दार्षनिक सुक्त हैं रिगवेद में कितने दार्षनिक सुक्त हैं ओप्शन देखें बारह या बावन तो हम यहां दार्षनिक सुक्तों की बात कर रहे हैं मुझे उम्मीदा आपने आंसर टिक कर लिया होगा तो इसका सही उत्तर है पहला वाला बारह रिगवेद में दार्षनिक शुक्त बारह मिलते है जिसमें महतुपून अगर बात करें तो सबसे पहले दार्षनिक शुक्तों में पुरुशुक्त है पुरु सुक्त जो है बहुती महतुपून है नासदिय सुक्त भी आता है इसमें दार्शनिक सुक्त में हिरन्य गर्ब सुक्त भी दार्शनिक सुक्त में तो इस प्रकार ये बारह जो सुक्त है वो दार्शनिक सुक्त कहलाए गए है इसमें रिगवेद में अगला प्रस्वन देखिए इज्यते अनेनेती डैश उप्षन है यजुह या रिक तो मुझे उम्मीद आपने आंसर टीक कर लिया होगा तो इसका जो सही उत्र है वो है इज्यते अनेनेती यजुह तो इसका जो पहला वाला है यह आंसर है यजुह अगला प्रसंदे के सामवेद के देवता है सामवेद के देवता कौन है option है वायू हूँ या सूरिय सामवेद के देवता कौन कहे गए है तो आप जानते हैं वायू तो जो है वो यजरुवेद के देवता है और सूरिय जो है वो सामवेद के देवता है तो इसका सही उत्तर क्या होगा सूरिय सूरिय जो है वो सामवेद के देवता कहे गए हैं अगला प्रसंद देखेंगे एतरे ये ब्रहामन में कितने अध्याय मिलते हैं तो ओप्षन है चालीस या तीस मुझे उम्मिद आपने आंसर टिक कर लिया होगा तो इसका सही जो उत्त को सही प्रामन में कितने अध्याय मिलते हैं चालीस अगला प्रसन देखेंगे वरुन भ्रगु संबाद कहां मिलता है तो वरुन भ्रगु संबाद जो है वो उप्षन देखेंगे तैतरियोप निशद में या कठोप निशद में तो वरुन भ्रगु संबाद हमें मुझे उम्मिदा आपने आंसर टिक कर लिया होगा तो इसका सही उत्तर जो है पहला वाला तैतरियो उपनिशद तैतरियो उपनिशद में हमें वरुन भ्रगु संबाद मिलता है तो जैसा कि आप जानते हैं तैतरियोप निशद जो है कृष्ण यजुरुवेद पर हमें ये उपनिशद मिलता है कटोप निशद भी कृष्ण यजुरुवेद पर मिलता है लेगन वरुन भर्गु समवाद जो हमें तैतरियोप जो तैतरियोप आरने के जो सब्तम अस्टम और नवम अध्याय जो है उन वर्न, स्वर, मात्रा, बल, साम, संतान, ये किस के अंग है तो ये option देखेंगे, शिक्षा के या कल्ब के, मुझे उम्मीद आपने answer टिक कर लिया होगा, आप वीडियो को पोज करके अपना answer टिक कर लें, अगर आपको जल्दी answer मिल रहा है तो, और फिर answer देखे, फिर आगे वीडियो को चलाइए, तो इसका जो ये है, शिक्षा के अंग है, शिक्षा के वर्न, स्वर, मात्रा, बल, असाम, संतान, अगर आप से पूछता है कोई कि वह शिक्षा के कितने अंग है, तो आप छे अंग बता सकते हैं, नाम पूछता है कि संतान किसका अंग है, तो शिक् अप्षन सामवेद की या अथरवेद की तो मुझे उम्मिदा आपने आंसर टिक कर ले आओगा तो इसका सही उत्तर है दूसरा अथरवेद की चारनवेद की अथरवेद की शाखा है अथरवेद की नो शाखाए मिलती है जिसमें जलद जा जल और चारनवेद्य आदी जो है वो आपके लिए है homework है मेरा next वीडियो आएगा कल तो उससे पहले आपको इसको reply करना comment box में जाके आपको बताना रिगवेद में गायत्री छंदों की संख्या कितनी है गायत्री जो छंद है उनकी संख्या कितनी है option देखे 2467 या 4253 इसका उत्रा आपको comment box में जाके बताएए मेरा कल जो वीडियो आएगा उससे पहले पहले आपको इसका answer देना है तो आज के लिए इतना ही thank you very much